नमस्कार दोस्तों, Apex Studies के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। लास्ट वीडियोज में अपन ने जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनके बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में अपन जो Economics का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है three stage of production function, ठीक है। तो हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस जो टॉपिक से क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। तो टॉपिक का नाम है three stage of production function, या इसका जो दूसरा नाम है वो है classical production function, ठीक है। तो इसके दो नाम हो गए, एक तो हो गया three stage of production function और इसका दूसरा क्या नाम है, classical production function, classical production function, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। यहाँ से हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन आते ही होते हैं, ठीक है। तो अपन इसमें जो three stage of production function है इसकी स्टडी अपन किसमें करते हैं वो भी देख लेते हैं। अपना जो मेजर टॉपिक है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन Economics, ठीक है। तो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन Economics के अंदर तीन चीज पढ़ते हैं अपन, फैक्टर प्रोडक्ट रिलेशनशिप एक, ठीक है, दूसरा है प्रोडक्ट प्रोडक्ट और अपना तीसरा है फैक्टर फैक्टर। मेनली अपन जो अपने जो Production function है या जो एग्रीकल्चर जो प्रोडक्शन Economics है उसमें अपन तीन रिलेशनशिप पढ़ते हैं, factor product relationship, product product relationship and factor factor relationship, ठीक है। जो अपना जो three stage of production function है वो किसमें आता है, फैक्टर प्रोडक्ट रिलेशनशिप में, ठीक है। जो अपन जो अपना जो थ्री स्टेज वो जो ग्राफ वाला जो टॉपिक है वो किसमें आता है, फैक्टर प्रोडक्ट रिलेशनशिप में, ठीक है। फैक्टर प्रोडक्ट रिलेशनशिप का एक दूसरा नाम है, फैक्टर को अपन बोलते हैं इनपुट, इनपुट और प्रोडक्ट को बोलते हैं अपन आउटपुट। तो इसका दूसरा नाम क्या हो गया, इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप, ठीक है, तो फैक्टर प्रोडक्ट रिलेशनशिप का दूसरा क्या नाम है? इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप। ठीक है, तो, तो अपन एक बार जो ग्राफ बना लेते हैं, उसके बाद जो तीन स्टेज है इसकी, ठीक है, उनको डिटेल में स्टडी करेंगे। उससे पहले मैं अपने आपको बता दूं कि जो अपन ग्राफ पढ़ेंगे उससे पहले तीन चार कंसेप्ट है वो अपन देख लेते हैं, जैसे टीपीपी क्या होता है, एपीपी क्या होता है, क्योंकि ये सब उस ग्राफ में यूज होने वाले हैं। ठीक है, इलास्टिसिटी ऑफ प्रोडक्शन क्या है, ठीक है, तो पहले ये कंसेप्ट देख लेते हैं, उसके बाद अपन ग्राफ पे चलेंगे। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखना, ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है। यहाँ से हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछता ही पूछता है और यहाँ से क्वेश्चन भी बहुत सारे बनते हैं। ठीक है, तो जो तीन चार कंसेप्ट है पहले वो देख लेते हैं। तो फर्स्ट तो अपन देखेंगे टीपीपी। टीपीपी क्या होती है? ठीक है, तो इसकी फुल फॉर्म है total physical product. Total physical product. ठीक है, तो टोटल फिजिकल प्रोडक्ट क्या होता है? अपन प्रोडक्शन प्रोसेस में जो भी अपना जो प्रोडक्ट आ रहा है या जो आउटपुट आ रहा है उसको अपन बोलते हैं टोटल फिजिकल प्रोडक्ट। ठीक है, तो टोटल फिजिकल प्रोडक्ट किसको बोलते हैं? प्रोडक्शन प्रोसेस में अपना जो प्रोडक्ट आ रहा है या जो आउटपुट आ रहा है या जो यील्ड आ रही है उसको अपन क्या बोलेंगे? TPP, total physical product. Output को बोल दो या फिर यील्ड को बोल दो। ठीक है, जो अपनी यील्ड आएगी वो क्या आएगी? Total physical product. अपन इसको वाई से डिनोट कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, जो सिंबल है टीपीपी का वो अपन वाई रख लेते हैं। ठीक है, सेकंड होता है एपीपी। एपीपी की फुल फॉर्म है एवरेज फिजिकल प्रोडक्ट। ठीक है, एवरेज फिजिकल प्रोडक्ट। तो एवरेज फिजिकल प्रोडक्ट क्या होता है? जो अपना आउटपुट आया, आउटपुट क्या है अपना? वाई। ठीक है, वाई से अपन ने आउटपुट को डिनोट किया है। ठीक है, तो आउट एवरेज फिजिकल प्रोडक्ट क्या होगा? जो आउटपुट और जो इनपुट है इन दोनों का जो रेशियो होगा वो क्या होगा? एवरेज फिजिकल प्रोडक्ट। ठीक है, अपन किसी भी चीज का एवरेज निकालते हैं तो क्या करते हैं, जो आउटपुट आ रहा है उसमें अपन इनपुट का भाग दे देते हैं या राशियों का योग बटे राशियों की संख्या, उससे अपन एवरेज निकालते हैं ना। ठीक है, तो उसी तरह अपन क्या करेंगे, y अपॉन एक्स। तो y क्या है यहाँ पे? आउटपुट है। जो आउटपुट आ रहा है उसमें अपन इनपुट से डिवाइड कर देंगे तो वो अपना आएगा एवरेज फिजिकल प्रोडक्ट। ठीक है, तो अपना जो एपीपी है उसका फॉर्मूला क्या है? Y upon X. Y upon X से इसको डिनोट करते हैं। तीसरी चीज आती है एमपीपी। एमपीपी क्या होता है?
मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट, ठीक है। तो मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट क्या होता है, इसकी जो डेफिनेशन होती है वो होती है change in output due to the change in input. Input की वजह से या अपन किसी भी प्रोडक्शन प्रोसेस में इनपुट ऐड करते हैं तो उसकी वजह से आउटपुट में कितना ऐड हो रहा है, ठीक है। तो इन दोनों में जो चेंज है और जो इनका रेशियो है वो क्या होगा, मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट। ये जो साइन है वो किसको बताता है, चेंज को, कि पहले आउटपुट इतना था और अब इतना है, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, del Y upon del X, change in output due to the change in input, ठीक है। नेक्स्ट अपना आता है ईपी। नेक्स्ट है EP, elasticity of production, elasticity of production, ठीक है। तो एक बार ईपी को मैं ऊपर समझा देता हूँ, ठीक है। अपना जो इनमें जो मेन है वो ईपी है, ठीक है। ईपी अपने जो ग्राफ है उसमें काम आने वाला है, ये तीनों चारों चीज ही काम आने वाली है, लेकिन जो ईपी है वो कैसे निकालते हैं वो मैं बता देता हूँ। वैसे अपने को डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखना है, लेकिन इसकी जो डेरिवेशन है वो भी बता देता हूँ मैं। ईपी क्या है, इलास्टिसिटी ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। तो इसकी जो डेफिनेशन है वो क्या होती है, percentage change in output due to the percentage change in input. Percentage change in output, ये चेंज का साइन है और ये वाई क्या है, output. Percentage change in output due to the percentage change in input, ठीक है। तो ईपी क्या होती है, इलास्टिसिटी ऑफ प्रोडक्शन क्या होती है, percentage change in output due to the percentage change in input. Input में कितना परसेंट चेंज हुआ जिसकी वजह से आउटपुट में इतना परसेंट चेंज हुआ, ठीक है, वो क्या होगा, इलास्टिसिटी ऑफ प्रोडक्शन। तो अपन इसको आगे डिराइव करें या इसकी डेरिवेशन करें तो क्या होगा, इस परसेंटेज को अपन क्या करेंगे, खोलते हैं ना, तो इसको अपन क्या लिखेंगे आगे, del Y upon Y multiply hundred. Percentage को अपन क्या कर रहे हैं, सिंप्लीफाई कर रहे हैं आगे। तो ऊपर जो परसेंट जो चेंज है आउटपुट में उसको अपन ने लिख लिया del Y upon Y into hundred. अब परसेंटेज चेंज इन इनपुट को अपन यहीं लिख लेते हैं, del X upon X multiply hundred, ठीक है।
तो यहाँ से हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल। अब अपना बचा डेल वाई अपॉन वाई और उसके नीचे बचा डेल एक्स अपॉन एक्स, ठीक है। यहाँ तक समझ आया। नेक्स्ट स्टेप क्या होगी, del y upon del sorry del y upon y है और डेल एक्स अपॉन एक्स है, ठीक है। जो नीचे जो संख्या है वो वो क्या होगी, डिवाइड में क्या ऊपर मल्टीप्लाई में आएगी तो क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाती है। तो नेक्स्ट स्टेप होगी डेल वाई अपॉन वाई, ये तो मैंने ऐसे कैसे लिख दिया, और ये इसके नीचे डिवाइड में है, ठीक है। तो इसको ये मल्टीप्लाई में यहाँ आएगी तो क्या होगा, ठीक है, ये मल्टीप्लाई का साइन है, यहाँ मैं डॉट लगा देता हूँ क्यों मल्टीप्लाई और एक्स सेम से दिख रहे हैं इसलिए मैं डॉट लगा देता हूँ, ठीक है। तो ये डिवाइड में है, ये मल्टीप्लिकेशन में आएगी तो क्या होगा, ये चेंज हो जाएगी संख्या, एक्स ऊपर आ जाएगा और डेल एक्स नीचे आ जाता है, ठीक है। तो अब अपना जो एपी था, एपीपी, उसका फॉर्मूला था अपना y upon x, और जो अपना एमपीपी था उसका फॉर्मूला था अपना del y upon del x, ठीक है। यही फॉर्मूले थे जो अपन ने अभी थोड़ी देर पहले देखे थे, ठीक है। तो ये del y upon del x, ये रहा del y upon del x, तो ये क्या हो जाएगा, एमपीपी, ठीक है। फिर एपीपी क्या है, वाई अपॉन एक्स, और अपने पास है एक्स अपॉन वाई, इसका क्या मतलब है, वन अपॉन एपीपी, मतलब एपीपी नीचे आ जाएगा, ठीक है। वाई अपॉन एक्स होता है एपीपी, एक्स अपॉन वाई क्या होगा, एक्स अपॉन क्या वाई क्या होगा, वन अपॉन एपीपी, ठीक है। इसको और अपन सिंप्लीफाई करें तो इसके नीचे वन लिख के अपन क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। आप तो यहीं तक रहने दो कि y upon x है वो एपीपी है, ठीक है। तो x upon y क्या होगा, वन अपॉन एपीपी, ठीक है। ये शायद यहाँ दिख नहीं रहा होगा, मैं एक बार इसको बीच में लिख देता हूँ। जो अपना फॉर्मूला था एपीपी का वो था y upon x, ठीक है। अब x upon y करना है अपने को, तो क्या करूंगा मैं, उल्टा हो गया, x upon y उल्टा हो गया तो एपीपी भी नीचे आ जाएगा, वन अपॉन एपीपी, ठीक है। ये लिखूंगा, del y upon del x को मैंने लिख दिया एमपीपी। अब x upon y है, इसको मैं क्या लिखूंगा, वन अपॉन एपीपी, तो मैंने वन अपॉन एपीपी लिख दिया, एपीपी नीचे आ गया। अपना जो ईपी का जो फॉर्मूला है वो क्या है, एमपीपी अपॉन एपीपी, ठीक है। तो लास्ट जो अपना फॉर्मूला बचा है इन इसकी ये पूरी डेरिवेशन करने के बाद, उसके बाद बचा अपना EP equal MPP upon APP. ठीक है, अपने को यही फॉर्मूला याद रखना है। ये कैसे डेरिवेशन हुआ मैंने ये सब कुछ बता दिया है। और उसके बाद अपने को जो याद रखने वाली चीज़ है वो ये है कि जो ईपी का फॉर्मूला है वो क्या है, एमपीपी अपॉन एपीपी। ठीक है, ये आगे अपने ग्राफ में काम आने वाली है, तो इसको याद रखना है, EP equal MPP upon APP. ठीक है, तो यहाँ पे अपन ने जो चार कंसेप्ट है, टीपीपी का, एपीपी का, एमपीपी का और ईपी का, ये कंसेप्ट देख लिए। ठीक है, अब यही चारों कंसेप्ट अपने काम आएंगे किसमें, अपन जो ग्राफ बनाएंगे three stage of production function वाले, ठीक है, जो तीन स्टेज बनाएंगे उनमें ये सब काम आने वाले हैं। ठीक है, तो मेन जो थ्री स्टेज Production function में है, एक तो जो ये कंसेप्ट है ईपी वाले एमपीपी वाले, वो याद, याद रखने हैं या फिर अपने को समझने हैं। याद रखने वाली ओनली एक ही चीज है, EP, EP equal MPP upon APP. ठीक है, तो मैं एक बार ग्राफ बना देता हूँ। ठीक है, तो इन चारों का यूज ग्राफ में कैसे करना है वो बता देता हूँ, और जो अपन ग्राफ बनाएंगे उसमें कहाँ कहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं वो सब कुछ बता दूंगा मैं। ठीक है, तो मैं ग्राफ बना लेता हूँ एक बार, उसके बाद आपको इन डिटेल बताता हूँ। ठीक है, तो अपन ने ये ग्राफ बना लिया है। ठीक है, इस ग्राफ में तीन स्टेज है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, इसलिए इसको three stage of production function कहते हैं। जो स्टेज फर्स्ट है उसको अपन इरेशनल स्टेज बोलते हैं। इरेशनल स्टेज क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें जो रिसोर्सेज होते हैं वो क्या होते हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं। जैसे अपन कोई क्रॉप प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, तो रिसोर्सेज अपने पास क्या होगा, इरिगेशन, इरिगेशन वाटर है वो क्या है अपना रिसोर्सेज है। अगर अपन क्रॉप प्रोड्यूस कर रहे हैं और अपने पास इरिगेशन वाटर है उसकी फैसिलिटी कम है तो वो किस क्या हो जाएगा, लिमिटेड रिसोर्स में आ जाएगा। ठीक है, तो इसलिए इसको इरेशनल स्टेज बोलते हैं, क्योंकि इसमें जो रिसोर्सेज होते हैं वो लिमिटेड होते हैं। जो सेकंड स्टेज है उसको बोलते हैं अपन रेशनल स्टेज। रेशनल स्टेज इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो रिसोर्सेज अपन यूज कर रहे हैं उनका यूज कैसा होगा, ऑप्टिमम यूज कर रहे हैं अपन। ठीक है, तो सेकंड स्टेज को रेशनल इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूज हो रहा है। और जो थर्ड स्टेज है उसको अपन बोलते हैं इरेशनल स्टेज। इरेशनल स्टेज क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि इसमें जो रिसोर्सेज है उनका जो अपन यूज है वो क्या कर रहे हैं, एक्सेस क्वांटिटी में कर रहे हैं। जैसे अपन क्रॉप प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, अपने को क्या चाहिए, इरिगेशन वाटर। अगर वो एक्सेस क्वांटिटी में है बहुत ज्यादा, जैसे फ्लड आ गई, ठीक है, बाढ़ आ गई, तो वो क्या हो गया, एक्सेस क्वांटिटी में हो गई, तो उससे भी अपना जो प्रोड्यूस है या जो आउटपुट आएगा वो कम आएगा। ठीक है, तो इसमें जो अपना जो रिसोर्सेज है उनका अपन यूज कैसे करें, एक्सेस क्वांटिटी में हो रहा है, इसलिए इसको इरेशनल स्टेज बोल रहे हैं।
ठीक है, तो तीन स्टेज है, उसमें जो फर्स्ट है इरेशनल, सेकंड है रेशनल, थर्ड है इरेशनल। ठीक है, तो जनरली पूछ लेता है जो सेकंड स्टेज है वो कौन सी है, रेशनल। ठीक है, बाकी जो दोनों है वो इरेशनल है। और, और क्या याद रखने वाली चीज है इसमें, ईपी। ईपी मैंने बताया था अभी इधर, इलास्टिसिटी ऑफ प्रोडक्शन। तो ईपी का जो फॉर्मूला था अपना वो था एमपीपी अपॉन एपीपी। एमपीपी ऊपर है और एपीपी नीचे है, ठीक है, फॉर्मूले में। अपनी जो ये लाइन है ये है टीपीपी की, इसके बाद ये अपनी एमपीपी की जा रही है एक, और एक यहाँ से एपीपी की आ रही है। ठीक है, तीन स्टेज हो गई अपनी। तो जो अपनी अपन बात करें स्टेज फर्स्ट की, स्टेज फर्स्ट ओरिजिन से कहाँ से कहाँ तक है, ओरिजिन से लेके जहाँ एमपीपी और एपीपी बराबर हो रहे हैं या जो इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, वहां तक फर्स्ट स्टेज है। ठीक है, तो अपन फर्स्ट स्टेज की बात करेंगे यहां से लेके यहां तक। ठीक है, तो इसमें ईपी का मान कितना होगा, ठीक है, तो ईपी के लिए अपने को एमपीपी और एपीपी देखना है, टीपीपी नहीं देखना है। ठीक है, तो जो ये लाइन है ये अपनी एमपीपी की है, एमपीपी यहाँ तक है। ठीक है, फिर ये इसके नीचे है वो एपीपी है। ठीक है, तो ग्राफ यहाँ अगर सही से नहीं दिख रहा हो, वैसे दिख रहा होगा सही से, लेकिन आप बुक में एक बार और देख लेना, जो एमपीपी है वो ये है जो एपीपी के ऊपर है। ठीक है, एपीपी अपनी ये वाली है यहाँ तक, तो ऊपर कौन सी है इसमें, ठीक है, ऊपर एमपीपी है, यहाँ तक ऊपर एमपीपी है, एपीपी नीचे है। एमपीपी ऊपर है, इसका मतलब क्या है, एमपीपी ज्यादा है। ठीक है, कोई चीज ऊपर ज्यादा है और नीचे कम है तो वो हमेशा एक से ज्यादा ही होती है। जैसे एमपीपी ऊपर है या ज्यादा है, तो मैं ऊपर मैं चार मान लेता हूँ, नीचे दो मान लेता हूँ। ठीक है, तो दो आंसर आएगा। इसका मतलब क्या है कि ये हमेशा क्या होगी, एक से ज्यादा आएगी। जो ईपी आएगी अपनी वो मोर देन वन, एक से ज्यादा होगी। एक से ज्यादा क्यों होगी, क्योंकि अपने को ग्राफ में दिख रहा है जो एमपीपी है वो एपीपी से ऊपर है, एपीपी तो ये है नीचे वाली और एमपीपी ये है ऊपर वाली। ठीक है, तो एमपीपी ऊपर है, इसका मतलब क्या है, एमपीपी ज्यादा है। कोई ऊपर वाली जो ये ज्यादा है एमपीपी, तो इसका मतलब क्या है, ये हमेशा एक से ज्यादा ही होगी। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेज में ईपी का मान क्या होता है, मोर देन वन या ग्रेटर देन वन। अब स्टेज सेकंड में ईपी की बात करें अपन, ईपी यहाँ लिख देता हूं मैं, ठीक है। स्टेज सेकंड ये है, यहां से यहां तक, ठीक है, ये वाली स्टेज सेकंड है। इसमें अपन क्या देखेंगे, ईपी। ईपी क्या होता है, एमपीपी अपॉन एपीपी, ठीक है। तो अपना एमपीपी ग्राफ में देखना पड़ेगा, एमपीपी कहाँ है और एपीपी कहाँ है। ये वाली है, ये एपीपी है, एपीपी ऊपर है, ठीक है, एपीपी ऊपर है और एमपीपी नीचे है। इसका मतलब क्या है, एपीपी ऊपर है तो इसका मतलब एपीपी ज्यादा है, नीचे वाली संख्या ज्यादा है, तो इसका क्या मतलब हुआ, ईपी हमेशा एक से कम होगा, ठीक है। एक से कम क्यों होगा, क्योंकि एपीपी ज्यादा है, एमपीपी कम है, ऊपर की संख्या कम है और नीचे की ज्यादा है, तो वो क्या होगा, एक से कम ही होगा। जैसे ऊपर तीन है और नीचे चार है, चार ज्यादा है ना, एपीपी ज्यादा है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, जीरो पॉइंट समथिंग आएगा। इसका मतलब क्या है, ये हमेशा एक से कम आएगा, ठीक है। तो EP less than one, EP less than one कौन सी स्टेज में, स्टेज सेकंड में। अब अपन बात करें स्टेज थर्ड में ईपी क्या है, ठीक है, स्टेज थर्ड में ईपी क्या है, एपीपी ये है और एमपीपी ये है। अपनी जो स्टेज थर्ड है वो स्टार्ट हो रही है जहां एमपीपी जीरो हो रहा है वहां से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। यहाँ मैं हर एक चीज पॉइंट टू पॉइंट चल रहा हूँ, इरेशनल बता दी मैंने, उसके बाद ईपी की बात कर रहा हूँ, उसके बाद अपन हर एक स्टेज को अलग अलग डिस्कस करेंगे कि कौन सी किस में एमपीपी ज्यादा है, किस में एपीपी कम है, ठीक है, वो अपन एक टेबुलर फॉर्म में स्टडी करेंगे उसकी। तो अपन ईपी की बात कर रहे हैं, ईपी अपन ने फर्स्ट फर्स्ट स्टेज में देख लिया और सेकंड में देख लिया, अब अपन देखेंगे थर्ड स्टेज में ईपी, ठीक है। तो एमपीपी थर्ड स्टेज में क्या है, नेगेटिव है, और एपीपी अपना क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है। नेगेटिव क्यों है, क्योंकि यहाँ जीरो हो गया और जीरो के बाद ये नीचे घटता ही जा रहा है, ठीक है। तो ईपी क्या था अपना, एमपीपी अपॉन एपीपी, तो एमपीपी क्या है, नेगेटिव है, नेगेटिव है, ऊपर वाली संख्या नेगेटिव आ गई तो वो हमेशा नेगेटिव ही रहती है, ठीक है। तो जो ईपी आएगा वो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। नेगेटिव का क्या मतलब है, ईपी हमेशा जीरो से क्या होगा, कम होगा, जीरो से कम होगा इसमें, ठीक है। लेस देन जीरो होगा ईपी तभी ईपी नेगेटिव आएगा, या अपन इसको बोल सकते हैं ईपी नेगेटिव, ठीक है। तो EP elasticity of production negative किसमें होगा, स्टेज थर्ड में नेगेटिव होगा, ठीक है।
अपन ने ईपी की बात कर ली और इसमें वो पर्टिकुलर पॉइंट पर भी ईपी का मान पहुंच सकता है। जैसे इस पॉइंट पे, मतलब जो स्टेज फर्स्ट है उसके एंड पॉइंट पे ईपी का मान क्या होगा, इस पॉइंट पे ईपी का मान क्या होगा, ईपी का मान क्या होगा, वन होगा। क्यों होगा? क्योंकि एमपीपी अपॉन एपीपी ये फॉर्मूला है और इस पॉइंट पे ये दोनों क्या है, इक्वल है। एमपीपी और एपीपी इस पॉइंट पे दोनों क्या है, बराबर है, इसलिए ये वन होगा इस पॉइंट पे। ठीक है, वन मतलब एमपीपी है जितना उतना ही एपीपी है, तो हमेशा क्या आएगा, वन आएगा। ठीक है, क्यों आएगा? क्योंकि दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं उस पॉइंट पे, दोनों इक्वल है उस पॉइंट पे। ठीक है, तो क्वेश्चन में पर्टिकुलर पॉइंट की भी बात कर सकता है, वो पूछ सकता है कि जो स्टेज फर्स्ट है उसके एंड पॉइंट में, एंड पॉइंट यही हुआ ना, स्टेज फर्स्ट का एंड पॉइंट ये है और स्टार्टिंग पॉइंट किसका है, स्टेज सेकंड का। ठीक है, तो एंड पॉइंट तो है स्टेज फर्स्ट का और स्टार्टिंग पॉइंट है स्टेज सेकंड का। ठीक है, तो वो पूछ सकता है कि जो स्टेज सेकंड है उसके जो स्टार्टिंग पॉइंट है उस पे ईपी का मान क्या होगा, तो उस पे भी एक होगा। इस पॉइंट की बात कर रहे हैं क्योंकि ये स्टेज सेकंड का क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट है। ठीक है, एक पूछ सकता है वो कि जो स्टेज सेकंड है, ठीक है, स्टेज सेकंड के एंड में, स्टेज सेकंड कहाँ एंड हो रही है, इस पॉइंट पे एंड हो रही है। ठीक है, तो इस पॉइंट पे ईपी का मान क्या होगा, इस पॉइंट पे क्या होगा ईपी, क्योंकि एमपीपी इस पॉइंट पे क्या हो गया, जीरो हो गया, एमपीपी जीरो हो गया तो ईपी हमेशा जीरो आएगा। ठीक है, तो इस पॉइंट पे ईपी है वो क्या होगा, जीरो। इस पॉइंट पे ईपी क्या होगा, वन होगा। ठीक है, तो पर्टिकुलर पॉइंट पे भी वो ईपी का मान पूछ सकता है। वो पूछ सकता है कि स्टेज फर्स्ट है उसके एंड पॉइंट में ईपी का मान क्या है, या वो पूछ सकता है कि जो सेकंड स्टेज है उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वहां पे ईपी का मान क्या है, और जो स्टेज सेकंड है उसके एंड पॉइंट में ईपी का मान क्या है। इस पॉइंट पे ईपी का मान जीरो है, क्यों है? क्योंकि यहाँ एमपीपी जीरो हो गया, एमपीपी जीरो हो गया तो ईपीपी हमेशा जीरो आएगा। ठीक है, अब अपन अलग अलग तीनों स्टेजों को एक बार डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, अब बात करेंगे अपन स्टेज फर्स्ट की। स्टेज फर्स्ट की बात करेंगे। स्टेज फर्स्ट कहाँ से कहाँ है, ओरिजिन से स्टार्ट हो गए इस पॉइंट तक है। ये कौन सा पॉइंट है, जहां एमपीपी और एपीपी क्या हो रहे हैं, बराबर हो रहे हैं, उस पॉइंट तक स्टेज फर्स्ट है। ठीक है, तो यहाँ मैं बोलूँ कि जो स्टार्टिंग पॉइंट है इसका वो कौन सा है, स्टार्टिंग पॉइंट है वो क्या है, ओरिजिन टू APP equal MPP. Origin से स्टार्ट होके कहाँ तक है, जहाँ एमपीपी और एपीपी इक्वल है वहाँ तक जो स्टेज फर्स्ट है वो है, ठीक है। तो स्टेज फर्स्ट कहाँ से कहाँ तक है, ओरिजिन से लेके इस पॉइंट तक, जहाँ एम एपीपी और एमपीपी क्या हो रहे हैं, इक्वल हो रहे हैं, ठीक है। और स्टेज फर्स्ट में अपन और क्या देख सकते हैं, और अपने को दिख रहा है कि जो एमपीपी है वो एपीपी से ज़्यादा है। एक चीज़ तो ये हो गई स्टार्टिंग पॉइंट वाली। दूसरी अपन बात करें MPP greater than APP. Greater than क्यों है, क्योंकि ग्राफ में अपने को दिख रहा है एमपीपी ऊपर है और ये एपीपी है, ठीक है। तो एमपीपी ऊपर है, इसका मतलब एमपीपी ज़्यादा है, तो एमपीपी ग्रेटर देन एपीपी। अब अपन बात करें टीपीपी की, ठीक है। तो टीपीपी की बात करें, यहाँ से अपने को ध्यान से देखना है टीपीपी के बारे में। यहाँ से टीपीपी स्टार्ट हुई, यहाँ तक इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रही है, ठीक है, इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रही है। इस पॉइंट के बाद यहाँ से देखना ग्राफ चेंज हो रहा है, ठीक है। यहाँ से तो ओरिजिन से तो स्टार्ट हो रहा था ऐसे, ठीक है, उसके बाद इस पॉइंट के बाद ग्राफ चेंज हो रहा है, ऐसे चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इस पॉइंट के बाद ग्राफ चेंज हुआ, इसका मतलब ये पॉइंट कौन सा है, इस पॉइंट को अपन बोलते हैं इन्फ्लेक्शन पॉइंट। इस पॉइंट को अपन बोलते हैं इन्फ्लेक्शन पॉइंट। इन्फ्लेक्शन पॉइंट क्या होता है, इन्फ्लेक्शन पॉइंट वो है जहाँ टीपीपी इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है जिस पॉइंट तक, इन्फ्लेक्शन पॉइंट तक, और इन्फ्लेक्शन पॉइंट के बाद टीपीपी बढ़ रहा है लेकिन डिक्रीजिंग रेट से, ठीक है। अब ये इंक्रीजिंग रेट और डिक्रीजिंग रेट क्या होती है वो भी बता देता हूं मैं, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं अपन इंक्रीजिंग रेट और डिक्रीजिंग रेट क्या होती है। जैसे टीपीपी, टीपीपी क्या है, अपनी यील्ड है, तो अपनी यील्ड है जैसे पहले आठ क्विंटल थी, फिर बारह क्विंटल हो गई, फिर अठारह क्विंटल हो गई, ठीक है। तो ये क्या है, अब इनके अपन रेट देखें तो पहले तो ये चार क्विंटल बढ़ी, उसके बाद छः क्विंटल बढ़ी, इसका मतलब क्या है, ये इंक्रीजिंग रेट है। पहले चार बढ़ी, छः बढ़ी, आगे ये आठ बढ़ेगी, दस बढ़ेगी, इसका क्या मतलब है, इंक्रीजिंग रेट है। ये बढ़ तो बढ़ रही है, ठीक है, लेकिन ये इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रही है। अपने को कैसे पता चला कि ये इंक्रीजिंग है डिग्री, अपन इनका डिफरेंस देख रहे हैं तो वो क्या है, पहले चार था, उसके बाद देखे तो वो क्या आ गया, छह आ गया, इसका मतलब चार से छह ज्यादा, इसका मतलब इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रही है। अब डिक्रीजिंग रेट क्या होती है, जैसे पहले अपना जो आउटपुट था वो आठ क्विंटल था, उसके बाद बारह क्विंटल हुआ, उसके बाद पंद्रह क्विंटल हुआ, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक अपन डिफरेंस देखें तो वो चार क्विंटल, पहले कितना आठ से बारह हो गया, मतलब चार क्विंटल बढ़ा, और उसके बाद बारह से पंद्रह हुआ, इसका मतलब तीन क्विंटल बढ़ा, ठीक है। तो बढ़ तो रहा है, यहाँ भी बारह से पंद्रह हो गया, बढ़ तो रहा है, लेकिन डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है। पहले यहाँ ऊपर चार की रेट से मतलब चार क्विंटल बढ़ा, उसके बाद तीन क्विंटल बढ़ा, इसका मतलब क्या है, ये डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है, ठीक है। तो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग समझ में आया होगा, ठीक है। तो इन्फ्लेक्शन पॉइंट है, तो इन्फ्लेक्शन पॉइंट तक तो अपना जो टीपीपी है वो इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है, और इन्फ्लेक्शन पॉइंट के बाद अपना टीपीपी वो डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है, ठीक है। तो अपन लिख सकते हैं बिफोर इन्फ्लेक्शन पॉइंट, आईपी लिख देता हूं मैं, inflection point, before inflection point TPP will be increase at increasing rate, increase at increasing rate, and after inflection point, after inflection point IP, IP means inflection point, ठीक है। तो इन्फ्लेक्शन पॉइंट के बाद क्या हो रहा है, टीपीपी डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है। After inflection point TPP will be increase at decreasing rate, ठीक है। जो टीपीपी है वो अपना इंक्रीज हो रहा है किस रेट से, डिक्रीजिंग रेट से, ठीक है। तो स्टेज फर्स्ट में अपने को याद रखना है कि जो स्टार्टिंग पॉइंट है स्टेज फर्स्ट का वो कहाँ से कहाँ है, ओरिजिन से स्टार्ट होके यहाँ तक है, कहाँ तक, जहाँ पे एपीपी और एमपीपी बराबर हो रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक। जो और जो सेकंड स्टेज है उसका स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ से यहाँ तक, मतलब यहाँ, यहाँ से मतलब जहाँ एपीपी और एमपीपी बराबर है, और कहाँ तक, जहाँ एमपीपी जीरो है वहां तक, और उससे आगे अपनी स्टेज थर्ड स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो अपन ने स्टेज फर्स्ट देख लिया, स्टेज फर्स्ट में अपने स्टार्टिंग पॉइंट देख लिया, एंड पॉइंट देख लिया, ठीक है। और जो अपना एमपीपी है वो एपीपी से ज्यादा है, किसमें, स्टेज फर्स्ट में। और अपन ने टीपीपी की बात कर ली, टीपीपी इन्फ्लेक्शन पॉइंट तक तो इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है और इन्फ्लेक्शन पॉइंट के बाद डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है, ठीक है। यहाँ भी बढ़ रहा है लेकिन वो रेट क्या है, डिक्रीजिंग है। और अपन बात करें स्टेज फर्स्ट में, ठीक है, आप ये सब कुछ नोट डाउन करते चलो, ठीक है, क्योंकि मैं अब इनको मिटा रहा हूँ, और भी बहुत सी चीजें रह गई है स्टेज फर्स्ट में। जैसे अपनी है अब ईपी, स्टेज फर्स्ट में ईपी कितना है, स्टेज फर्स्ट में अपना ईपी कितना है, मोर देन वन या ग्रेटर देन वन, एक से ज्यादा है। और स्टेज फर्स्ट है वो कैसी है, इरेशनल स्टेज है, इरेशनल स्टेज है, ठीक है। इरेशनल स्टेज क्यों है, क्योंकि इसमें जो रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं वो क्या है, लिमिटेड रिसोर्सेज है इसमें, लिमिटेड रिसोर्सेज है इसमें, ठीक है। तो जो स्टेज फर्स्ट में जो भी चीजें हो रही है वो मैंने स्टेज फर्स्ट इधर इस साइड में सब कुछ लिख दिया है, आप भी उनको साथ साथ नोट डाउन करते चलो, ठीक है। तो क्वेश्चन यहीं से आएंगे, जैसे वो पूछ लेगा कि स्टेज फर्स्ट में क्या है, एमपीपी और एपी में जो, एपीपी में जो रिलेशनशिप है वो कैसा है, वो एक ऑप्शन में दे देगा एमपीपी ग्रेटर देन एपीपी, एक में दे देगा एमपीपी लेस देन एपीपी, एक में वो दे देगा एमपीपी इक्वल एपीपी, ठीक है। तो स्टेज फर्स्ट में क्या है, एमपीपी ग्रेटर देन एपीपी, तो अपना जो राइट आंसर है वो क्या है, एमपीपी ग्रेटर देन एपीपी, ठीक है। तो यहां से हर एक लाइन क्वेश्चन बन रही है, ठीक है। बहुत से क्वेश्चन और घुमा फिरा के यहीं से पूछता है, ठीक है। तो स्टेज फर्स्ट में ईपी क्या है, मोर देन वन, और इरेशनल स्टेज बोलते हैं इसको, इरेशनल स्टेज बोलते हैं क्योंकि इसमें रिसोर्सेज कैसे, लिमिटेड रिसोर्सेज है। अब अपन बात करेंगे स्टेज सेकंड की। और एक चीज और है, स्टेज फर्स्ट के एंड में, ठीक है, स्टेज फर्स्ट है उसके एंड में क्या हो रहा है, एपीपी और एमपीपी है वो बराबर हो रहे हैं, ठीक है। स्टेज फर्स्ट है उसके एंड में एपीपी और एमपीपी क्या हो रहे हैं, बराबर हो रहे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करेंगे अपन स्टेज सेकंड की। अब स्टेज सेकंड के बारे में बात करते हैं स्टार्टिंग पॉइंट की। तो स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा होगा, स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है, ये है। इसका मतलब ये कौन सा पॉइंट है, जहां एमपीपी और एपीपी क्या है, बराबर है। तो स्टार्टिंग पॉइंट है एमपीपी इक्वल एपीपी, ठीक है। और कहां तक है, जहां एमपीपी जीरो हो रहा है, ठीक है। स्टेज सेकंड यही तो है, यहां से यहां तक, ठीक है। तो स्टार्ट तो यहां से हुई, कहां से, जहां एपीपी और एमपीपी बराबर है, और एंड कहां हो रहा है, जहां एमपीपी जीरो है, ठीक है। टू एमपीपी इक्वल जीरो, ठीक है। तो स्टार्टिंग पॉइंट हो गया जहां एमपीपी और एपीपी बराबर है वहां से स्टार्ट है, और एंड कहाँ है, जहां एमपीपी जीरो है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं एपीपी और किसमें, एपीपी और एमपीपी में रिलेशनशिप की। तो अपने को ग्राफ से दिख रहा है, ठीक है। इसमें जो graph three stage of production function है, इसमें मेन तो ग्राफ है, वो आपको याद रखना ही रखना है, ठीक है। तो ग्राफ याद रहेगा तो आप हर एक क्वेश्चन को सोल्व कर दोगे, ठीक है। तो ग्राफ से अपने को यहाँ दिख रहा है एमपीपी और एपीपी में रिलेशनशिप, तो यहाँ दिख रहा है कि एपीपी ज्यादा है, एमपीपी कम है, ठीक है। तो अपन ईपी क्या बोल सकते हैं, या ईपी क्या अपन रिलेशनशिप देखें एमपीपी और एपीपी में, तो क्या होगा, APP greater than MPP, APP ज्यादा है एमपीपी से, ठीक है, क्योंकि एपीपी ऊपर है और एमपीपी नीचे है। अपन यहीं यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक की बात कर रहे हैं, ठीक है, स्टेज सेकंड की बात कर रहे हैं। थर्ड है ईपी, ईपी क्या है, लेस देन वन है, ठीक है। लेस देन वन क्यों है, क्योंकि मैंने पहले बताया था जो ईपी का फॉर्मूला वो है एमपीपी अपॉन एपीपी, ठीक है। तो इसमें एपीपी ज्यादा है, नीचे वाली संख्या ज्यादा है, इसका मतलब वो एक से कम ही होगी वो संख्या, ठीक है। तो ईपी इसलिए लेस देन वन है। और क्या है, जो स्टेज है वो कैसी है, रैशनल स्टेज है, ठीक है। आप इनको नोट करते चलो। और स्टेज सेकंड है, उसमें जो स्टेज है वो रैशनल स्टेज है, रैशनल स्टेज है ये, ठीक है। रैशनल स्टेज क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूज करते हैं, ऑप्टिमम यूज ऑफ रिसोर्सेज, ठीक है। और जो स्टेज सेकंड है, स्टेज सेकंड के एंड में, एंड में ईपी क्या है, जीरो है, end of stage second, stage second के एंड में ईपी जीरो है और एमपीपी क्या है, जीरो। कहाँ, end of stage second, stage second के एंड में एमपीपी जीरो है इस पॉइंट पे, ठीक है। और एक चीज और है, जहां एमपीपी जीरो है वहां पे टीपीपी मैक्सिमम है, ठीक है। जहां एमपीपी जीरो है, इस पॉइंट पे एमपीपी जीरो है, तो अपन इसकी स्थिति में टीपीपी की बात करें तो वो क्या है, मैक्सिमम है। और अपन स्टेज सेकंड में टीपीपी देखें बढ़ रहा है किस रेट से, डिक्रीजिंग रेट से, ठीक है। तो स्टेज सेकंड में जो टीपीपी है अपना वो क्या है, increasing at decreasing rate, यही तो है टीपीपी, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो ये बढ़ रहा है लेकिन डिक्रीजिंग रेट से, ठीक है। तो टीपीपी के बारे में लिख दिया अपन, TPP increasing at decreasing rate. और अपन बात करें जहां एमपीपी जीरो है वहां टीपीपी क्या है, मैक्सिमम है। When MPP will be zero there TPP will be maximum. जिस पॉइंट पे एमपीपी जीरो है, इस पॉइंट पे अपना एमपीपी जीरो है, ठीक है, उसके बाद क्या है, नेगेटिव। तो इस पॉइंट पे एमपीपी जीरो है, उस पॉइंट पे अपना टीपीपी क्या है, मैक्सिमम है। इस पॉइंट पे टीपीपी मैक्सिमम है, उसके बाद टीपीपी डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो अपन अब बात करते हैं स्टेज थर्ड की। तो बहुत सी बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जिस पॉइंट पे एमपीपी जीरो है वहां टीपीपी क्या है, तो वहां टीपीपी क्या है, मैक्सिमम है। अब अपन बात करते हैं स्टेज थर्ड की। स्टेज थर्ड यहाँ से स्टार्ट है, कहाँ से, जहां एमपीपी जीरो है, ठीक है, जहां पे एमपीपी जीरो है वहां से स्टार्ट है, और उसके बाद एमपीपी नेगेटिव हो गया और एपीपी क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये सब अपने को ग्राफ में दिख रहे हैं, जो अपने को ग्राफ में दिख रहा है वही मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो स्टार्टिंग पॉइंट की बात करें अपन तो वो कौन सा है, जहां पे एमपीपी जीरो है, ठीक है। तो जो स्टेज थर्ड है उसका स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है, जहां पे एमपीपी जीरो है। नेक्स्ट अपन बात करें एमपीपी के बारे में, अपन बोल सकते हैं एमपीपी स्टेज थर्ड में क्या है, नेगेटिव है, ऑलवेज, हमेशा नेगेटिव रहता है, ठीक है, क्योंकि इस पॉइंट पे जीरो हो गया, कौन से पॉइंट पे, स्टेज सेकंड के एंड पॉइंट पे, उसके बाद थर्ड स्टेज में एमपीपी डिक्रीज होता जा रहा है या नेगेटिव जा रहा है, ठीक है। और अपन एपीपी के बारे में क्या बोल सकते हैं, एपीपी डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, एपीपी भी क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। टीपीपी क्या हो रहा है, टीपीपी डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। इस पॉइंट के बाद यहाँ पे मैक्सिमम था, कौन से पॉइंट पे, जहां एमपीपी जीरो था वहां टीपीपी मैक्सिमम था, उस पॉइंट के बाद टीपीपी क्या हो रहा है, डिक्रीज होता आ रहा है, ठीक है, तो स्टेज थर्ड में अपन ने क्या देख लिया, एक तो एमपीपी है वो नेगेटिव है, स्टेज थर्ड में एपीपी डिक्रीज हो रहा है, स्टेज थर्ड में टीपीपी भी डिक्रीज हो रहा है। और बात करें अपन ईपी की, ईपी क्या हो रहा है यहाँ, less than zero, less than zero means negative. EP क्या है, नेगेटिव है। नेगेटिव क्यों है, क्योंकि यहाँ अपना एमपीपी नेगेटिव है, इसलिए ईपी भी नेगेटिव है। तो ईपी है वो क्या है यहाँ पे, less than zero, less than zero या नेगेटिव। ठीक है, तो कौन सी स्टेज में ईपी नेगेटिव होता है वो पूछ लेगा, जैसे तो ऑप्शन दे देगा stage first, stage second, stage third, none of this. ठीक है, तो अपना जो राइट आंसर होगा वो स्टेज थर्ड होगा। ठीक है, तो स्टेज थर्ड में ही ईपी क्या होता है, नेगेटिव होता है। और स्टेज थर्ड में और क्या हो रहा है, इसको अपन इरेशनल स्टेज बोल रहे हैं। स्टेज थर्ड है उसको अपन बोलते हैं इरेशनल स्टेज। ठीक है, इरेशनल स्टेज क्यों बोलते हैं, इस, इसमें जो रिसोर्सेज है उनका अपन एक्सेस क्वांटिटी में यूज करते हैं या यूज होता है। ठीक है, और अपन जो अपनी इनमें एक चीज कॉस्ट के रिलेशन में और रहेगी, जो स्टेज फर्स्ट है, सेकंड है और थर्ड है, इनमें मैं बता देता हूँ कि जो मार्जिनल रेट है वो मार्जिनल कॉस्ट से ज़्यादा होगी, किसमें, स्टेज फर्स्ट में, और बराबर होगी स्टेज सेकंड में। ठीक है, और इसमें क्या होगी, मार्जिनल कॉस्ट ज़्यादा होगी मार्जिनल रिटर्न से। ठीक है, कॉस्ट ज़्यादा लग रही है और रिटर्न कम आ रहा है, इसका क्या मतलब है कि प्रोडक्शन कम हो रहा है, अपना जो टीपीपी है वो डिक्रीज हो रहा है स्टेज थर्ड में। ठीक है, तो मार्जिनल रिटर्न फर्स्ट स्टेज में ज़्यादा है और बराबर है स्टेज सेकंड में, और थर्ड में क्या है, मार्जिनल कॉस्ट ज़्यादा है, किससे, मार्जिनल रिटर्न से। ठीक है, तो जो अपना वीडियो है three stage of production function, या इसका जो दूसरा नाम है वो classical production function. ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक जो मैंने टॉप पॉइंट लिखा है वो क्वेश्चन टाइप है। ठीक है, तो यहाँ से इसको बहुत अच्छे से देखना है और ये जो अपना ग्राफ है उसको अच्छे से याद भी रखना है। ठीक है, एग्जाम में जाने से पहले एक बार ये ग्राफ आप अच्छे से देख के जाए, क्योंकि जो अपन जो सब कुछ लिख रहे हैं अपन, वो अपन किससे लिख रहे हैं, ग्राफ में देख कर लिख रहे हैं। ठीक है, तो ग्राफ अच्छे से याद रखना अपने को। ठीक है, थैंक यू।